Welcome student, Subhash English school की OnlineClasses में आप लोगों का स्वागत है। हिंदी व्याकरण संज्ञा, आज हम संज्ञा के बारे में जानेंगे। संज्ञा, सबसे पहले अपन संज्ञा के बारे में जानेंगे। संज्ञा होता क्या है? संज्ञा एक प्रकार का नाम है। हमारे आसपास जितनी भी वस्तु है, प्राणी है, स्थान है, इन सब के नाम को ही संज्ञा कहते हैं। संज्ञा की परिभाषा होती है किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी तथा भाव का बोध कराने वाले शब्द संज्ञा कहलाते हैं। जैसे भारत, गंगा, शिवना, पुस्तक, सोना, लोहा आदि। चित्र में आप देख रहे हैं बुक, बेंच, कुर्सी, बिल्डिंगें, ये सब संज्ञा है। अब आते हैं संज्ञा के प्रकार या संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। अब हम व्यक्तिवाचक संज्ञा के बारे में जानेंगे। व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा होती क्या है? किसी विशेष प्राणी, वस्तु अथवा स्थान के नाम का बोध कराने वाले संज्ञा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे महात्मा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, दिल्ली, Mandsaur, भारत, गंगा, शिवना, यमुना, अरब सागर, हिंद महासागर, हिमालय, कैलाश, विंध्याचल, रामायण, महाभारत आदि। इसमें हमने व्यक्तियों के नाम, स्थानों के नाम, नदियों और समुद्रों के नाम, पर्वतों के नाम और पुस्तकों के पुस्तकों के नाम, ये सब व्यक्तिवाचक संज्ञा में आते हैं। चित्र में आप देख रहे हैं भारत का नक्शा। भारत, ये आएगा आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा। फिर है ताजमहल। ताजमहल, अगर ये सिर्फ महल होता तो ये चला जाता अपना जातिवाचक संज्ञा में, पर ये ताजमहल है, इसको ताज नाम मिल गया है तो ये क्या बन गया? व्यक्तिवाचक संज्ञा। नरेंद्र मोदी जी, महात्मा गांधी, ये इनके नाम है, इसलिए व्यक्तिवाचक संज्ञा में है। अब आता है आपका जातिवाचक संज्ञा। किसी विशेष प्राणी, वस्तु या स्थान को न बताकर संपूर्ण जाति का बोध कराने वाले संज्ञा शब्द जातिवाचक संज्ञा कहलाती है। या हम कह सकते हैं कि जो पूरी संपूर्ण जाति का बोध करा रहे हैं, उस जाति के पूरी जाति को वो बता रहे हैं, ऐसे शब्द जातिवाचक संज्ञा में जाते हैं। जैसे घोड़ा, बंदर, चिड़िया, कौवा, संतरा, टमाटर, गुलाब, कुर्सी, पुस्तक, बगीचा, कमरा, घर, शाला, पुस्तकालय, माता पिता, भाई, बालक, बालिका आदि, ये जितने भी शब्द हैं जातिवाचक संज्ञा में आते हैं। अब आप चित्र में देख रहे हैं घोड़ा।
ये घोड़े की पूरी जाति का बोध करा रहा है। अगर अगर इसको नाम मिल जाता है चेतक तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा में रहेगा, न कि जातिवाचक संज्ञा में रहेगा। फिर आता है ये कुत्ता, ये पूरी कुत्ते की जाति का बोध करा रहा है। कौवा, ये पूरे कौवे की जाति का बोध करा रहा है। टमाटर, ये टमाटर की जाति का बोध करा रहा है कि ये टमाटर है। सेब फल, ये सेब फल की पूरी जाति का बोध करा रहा है कि ये सेब फल है। जातिवाचक संज्ञा के भेद। जातिवाचक संज्ञा के दो भेद बताए गए हैं, समुदायवाचक संज्ञा, दूसरा है द्रव्यवाचक संज्ञा। अब समुदायवाचक संज्ञा होता क्या है? जिन संज्ञा शब्दों से किसी समुदाय अथवा समूह का बोध हो उसे समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे आपने इसमें पढ़ा है कि किसी समूह का बोध करा रहे हैं, जो समूह में जो वस्तुएं रहती है वो समुदायवाचक संज्ञा कहलाती है। जैसे कक्षा, कक्षा में सभी विद्यार्थी पढ़ते हैं, वो समूह में रहते हैं, तो कक्षा एक समुदायवाचक संज्ञा है। भीड़, भीड़ में बहुत सारे लोग रहते हैं, इसलिए ये एक समुदायवाचक संज्ञा है। सभा, सभा में भी बहुत सारे व्यक्ति बैठे रहते हैं, इसलिए ये समुदायवाचक संज्ञा है। समाज, समाज भी एक समुदायवाचक संज्ञा है। चित्र में आप देख रहे हैं कक्षा, कक्षा में विद्यार्थी बैठे हुए, इसलिए समुदायवाचक संज्ञा है। भीड़, भीड़ में ये सब गेम खेल रहे हैं, तो ये समुदायवाचक संज्ञा है। फिर आता है अपना द्रव्यवाचक संज्ञा। जिन संज्ञा शब्दों से किसी द्रव, पदार्थ या धातु का बोध हो द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। या ऐसा हम कह सकते हैं कि जिनसे हम किसी और वस्तुओं का निर्माण कर सकते हैं वह द्रव्यवाचक संज्ञा में आता है, या जिसे हम गिन नहीं सकते। आपने समुदायवाचक संज्ञा पढ़ा, उसको हम गिन सकते हैं, पर द्रव्यवाचक संज्ञा में, में हम गिनती नहीं कर सकते। सोना, सोने को हम गिन नहीं सकते, इसलिए द्रव्यवाचक संज्ञा में आता है। और मैंने आपको ये भी बताया है कि इससे कुछ और वस्तुएं भी बन सकती है, सोने से गहने बनते हैं, ठीक है। अगला आता है लोहा। लोहा, लोहे को भी नहीं गिन सकते हैं, पर इससे कुछ और भी बनता है। पैसा, अब आप ये सोचेंगे पैसे को तो अपन गिन सकते हैं, पर अगर आपके पास बहुत सारी संपत्ति है तो उसको हम नहीं गिन सकते हैं, है ना। सोना चांदी सब मिला के पैसा अपना धन बन रहा है, तो उसको हम गिन नहीं सकते हैं। पानी, पानी को भी नहीं गिन सकते हैं, इसलिए द्रव्यवाचक संज्ञा में है। डीजल, डीजल को भी नहीं गिना जा सकता, इसलिए द्रव्यवाचक संज्ञा में आता है।
भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा होता क्या है? किसी गुण को दर्शाने वाले संज्ञा शब्द भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं, जैसे गौरव, बंधुत्व, कुशलता आदि। अतः जिन संज्ञा शब्दों से किसी प्राणी, वस्तु, स्थान आदि के स्वभाव, दशा, दोष, गुण, अवस्था, भाव आदि का बोध होता है, भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। भाववाचक संज्ञा एक ये भी होता है जिन्हें हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं या हमारे मन के भाव जो रहते हैं वो भाववाचक संज्ञा में आते हैं। अवस्था मैंने आपको बताया, अवस्था जैसे बचपन, यौवन, शेषावस्था, दोष, मूर्खता, नीचता, गुण, वीरता, शूरता, दशा, कमजोरी, दुर्बलता, भाव, मिठाई, खटास, इन सबको हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, इसलिए भाववाचक संज्ञा में आते हैं। ओके स्टूडेंट, आज हमने संज्ञा के बारे में जाना। संज्ञा के संबंधित आपको कुछ भी डाउट हो तो आप व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं। धन्यवाद।